Hey everyone, most welcome तो अभी तक हम cash flow statement को ही पढ़ रहे थे तो cash flow statement में हमारा जो तीन तरह के main activities थे जो कि हमारे operating activities, investing activities and financing activities हैं ये सारे हमारे complete हो चुके हैं and इनसे question कैसे solve करना ये भी हमने सीख लिया है but आज के class में हम सभी पूरे full question को solve करना सीखेंगे मतलब कि जब आपको question में financing, operating and investing तीनो activities की चीज़े हो और आपको cash flow statement बनाने को बोला जाए तो आप कैसे prepare करोगे तो बिना time waste के चलो start करते हैं तो हम यहाँ पे आज की class में ना दो simple question को समझेंगे पहला question तो बिल्कुल ही normal है एकदम बस कैसे बनाते हैं इस चीज़ को समझेंगे हम इस question से और जो second question है वो थोड़ा सा normal से above में है जिसे हम medium बोल सकते हैं और इसका हमारा एक और last class आएगा जिसमें हम सभी थोड़े कठीन questions को समझेंगे ठीक है जिसमें की adjustment वेगेरा होते हैं तो चलो start करते हैं तो सबसे पहले देखो question आपको board पर दिखेगा मैं पहले की तरह ही question को अपने notebook से पढ़ूंगी ठीक है मैंने question को book से notebook में लिख लिया है क्योंकि book बहुत मोटा होता है न तो hold करने में problem होता है that's why तो देखो यहां पर क्या लिखाया from the following information prepare cash flow statement for the year ended 31st March 2019 ठीक है यहां पर कौन-कौन से information है तो देखो सबसे पहला आपका net profit before tax जो है 1819 का दिया हुआ है ठीक है देखो मैंने आपको पहले ही जब हम operating activities पढ़ रहे थे उसी time पर मैंने आपको बताया था कि cash जब भी हम cash flow मतलब cash flow statement बनाए तो हमें net profit के और सकता होती है net profit before tax के और सकता होती है तो उसे हमें calculate करना पड़ता है लेकिन यहां पर दिया हुआ है तो ठीक है बहुत अच्छी बात है यहां पर हम calculate नहीं करेंगे अब देखो आपका cash balance दिया हुआ है यह देखो 1st April 2018 का है इट मेंज कि यह opening balance है मतलब opening date का cash है और उसके बाद आपका cash balance at 31st March 2019 का है मतलब closing date का cash balance दिया हुआ है now decrease in inventory, increase in trade payables given है, sale of fixed assets, redemption of 10% debentures देखो इस question से बस हम एक idea लेंगे कैसे solve किया जाता है cash flow statement को that's why यहाँ पे दो अलग-अलग date का comparison नहीं किया गया है, सारे एक final amount दिया हुआ है जिसे हमें दिखाना है, ठीक है तो चलो start करते है तो देखो, सबसे पहले cash flow statement जब भी हम बनाएंगे, ठीक है मैं इधर solution करती हूँ, solution लिख लेंगे and आप लिखोगे heading cash flow statement ठीक है यह जो अभी हम बना रहे है, यह क्या है हमारा cash flow statement और यह कब का है, तो for the year ending 31st March 2019 इस तरीके से हमें लिख लेना है, format draw कर लेना है, ओके इस तरीके से हम format draw करेंगे अब देखो यहाँ पे समझना क्या है, तो यह तो हमारा format हो गया, ठीक है, यहाँ पे हमें particulars लिखना है, तो लिख देएंगे हम यहाँ पे amount and amount, अब देखो, मैंने आपको जैसे जैसे मैंने आपको बताया है, कि पहले हमें cash flow from operating activities बनाने होते हैं, तो सबसे पहला यह number देकर आपको यहाँ पे ऐसे cash flow from operating activities लिखने होंगे, ठीक है, उसके बाद, आप क्या करोगे, second, B number दोगे, कुछ space छोड़के, क्यूंकि यहाँ पे हमें इसका जितना भी calculation करना है, वो यहाँ पे करेंगे, लिखेंगे, ठीक है, उसके बाद हमें calculate करना होता है, cash flow from investing activities, ओके मैं activities को short में ACT लिख रही हूँ, ओके, then हमें third number, C में calculate करना होता है, cash flow from financing activities, ओके, मैं short में ही लिखती हूँ अभी, अब देखो, मैंने आपको पहले भी बताया है, कि जब भी हम cash flow from operating activities की बाते करें, तो किसी भी business में, या जो भी, जिसका भी हम यह cash flow statement बना रहे हैं, उसके operating खर्चों को लिखते हैं, जो business में day-to-day operate करने के लिए use होते हैं, उन खर्चों को लिखते हैं, then है cash flow from investing activities, तो इसमें investment related लिखते हैं, जैसे कि कोई fixed assets purchase किया आपने, तो ये एक investment हुआ, आपने कोई long term investment के लिए आपने कहीं अपने पैसे को invest कर दिया, तो वो भी आपका investing activities में आएगा, then है आपका cash flow from financing activities, मतलब financing activities में आपका loan, shares और debentures से related चीज़ें आजाएंगी, हैना, ये सब भी मैंने आपको पहले भी बताया है, तो देखो, यहाँ पर आपको पहले तो मैं बताती हूँ कि करना क्या है, तो ये इस तरीके से देखोगे, अब देखो आपके question में जो सबसे पहला word, मतलब पहला दिया हुआ है, वो है net profit before tax, अब मैंने आपको पहले भी बताया है कि net profit before tax को हम किधर दिखाते हैं, तो याद करो operating activities को class में मैंने आपको बताया कि net profit before tax जो है, वो हम लोग operating activities के head के नीचे दिखाते हैं, ठीके वो हमारा operating activities में जाता है, तो यहाँ पर आपको लिखना होगा, net profit before tax, मैं अभी NPBT लिख रही हूँ, आप मत लिखना, short forms use करना आपको allowed नहीं है, ठीके, examen बना marks कटेंगे, तो net profit before tax मैं NPBT लिख रही हूँ, और इसका price कितना दिया हुए, देखो, 2 lakh rupees, ठीके, तो simple से 2 lakh rupees जो है, वो ऐसे अंदर वाले कॉलम में लिख देना, ओके, समझ गए बात, अब देखो क्या है, cash balance, 1st April का मतलब opening cash balance, और फिर cash balance कहां पे, last date का, ठीके, मतलब closing cash balance, तो इसका use आ आता है, या cash जाता है, जो पहले से cash है, उसका आपको काम अभी नहीं करना है, इसका काम कहां करेंगे, यह मैं अभी आपको बताऊंगे, इसी class में, ठीके, तो पहले घबराना नहीं, अभी इन दोनों जो amount है, जो opening का और closing का, इसे अभी side करो, ठीके, ignore करो, उसके बाद बत लेगी class में बताया था, कि यह भी हमारा operating से related है, यह भी हमारा operating में जाएगा, लेकिन याद करो format जो मैंने आपको बताया था, कि operating activities में net profit before tax दिखाने के बाद, हमें non operating activities, मतलब non operating incomes और expenses को भी दिखाने पड़ते हैं, अगर non operating income है, तो उसे less करते हैं, और non operating losses है, तो उन्हें add करते हैं, यह मैंने आपको बताया था, लेकिन यहाँ पर कोई भी question में non operating expenses या losses या income नहीं दिया हुआ है, ठीक है, तो यही हमारा two lakh है, यही हमारा net, sorry, operating profit before working capital changes हो जाएगा, ठीक है, तो अब यहाँ पर इसे, ऐसे करके, मतलब two lakh लिखकर, okay, two lakh लिखकर, यहाँ पर नेट नहीं यह operating है, operating profit before working capital changes आप लोग लिख सकते हो, okay, आई बात समझ में, अब इसमें जो हमें क्या करना है, working capital का काम करना है, working capital का कैसे करते हैं, तो मैंने आपको बताया कि इसमें हमारा current assets और current liberties होता है, liberties का सीधा rule है, कि अगर liberties increase हो रहा है, तुसे add कर देते हैं, और अगर decrease हो रहा है, तुसे less कर देते हैं, यही करते हैं न, मैंने आपको पहले भी बताया, तो यहाँ पर आप वही काम हमें करना है, if अगर current liberties कोई दिया हुए, और बढ़ रहा है तुसे जोड देंगे, और का decrease हो रहा है, घट रहे, तो add करोगे, ठीक है, current assets का rule उल्टा है, current liberties का सीधा, बढ़ा तो जोड दो, घटा तो गटा दो, और current assets का गटा तो जोड दो, और अगर बढ़ा तो घटा दो, ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, add करोगे decrease in inventories ठीक है यह क्या है आपके current assets है मैं यहाप ऐसे current assets लिख देती हूं और कितने दिये हुए आपके 50,000 रुपीज तो 50,000 आपको यहाँ पे लिखने होंगे देन आपका दिया हुए increase in trade payables अब देखो बच्चों यह जो trade payables है यह क्या है आपका current liabilities है क्या है यह current liabilities और liabilities जब हमारा बढ़ता है तो जोड़ेंगे अब देखो यहाँ पे क्या है increase हो रहा है trade payables तो यह तो तो हमें क्या करना है इन्हें add करना है ओके इसे हमें साथ ध्यान रखना तो यह भी हमारा add हो जाएगा ठीक है increase in trade payables मैं शॉट में टीपी लिख रहे हूं ध्यान देना ठीक है 80,000 रुपीज तो 80,000 हम लिख देंगे अब चलो अब काम हो गया हमारा इसे add करके सब को बाहर क करने का ठीक है तो यह तो लाक रुपीज 50 लाक और 80 लाक add कर दोगे तो यह आप 3,30,000 रुपीज आता है 3,30,000 रुपीज आप बाहर वाले कॉलम में लिख दोगे इसे डबल लाइन से close कर दोगे ठीक है अब देखो यह क्या है आपका यह जो आपका आया है 3,30,000 अप्रेटिंग अक्तिविटीज आई बात समझ में अब देखो एक तो हमारा बन गया अप्रेटिंग अक्तिविटीज एक पार्ट कंप्लीट हुआ अब आते हैं हम लोग इनवेस्टिंग अक्तिविटीज की तरफ अब देखो क्या है सेल ओ अगर आप कोई भी फिक्स आसे शेल करते हुद आता है ऐस अगर मैं यह मारकर को तो मेरे पास कैस आएंगे सीधा ओल्ट करूंगे को सेँधा पूलम्ट कर घस नियुक्हां मेरे पास के अगे तो सीधा होगे सेल ओफ फिक्स ए एसेट और देखों आपका सेल हुआ है तो लाग ट्वेंटी थॉज़न रूपिज लिख दोगे उसके बाद आपका है रिडंप्शन ओस रेडेंटी परसेंड डिवेंचर स्थ हमारा फैनेंसि अक्टिविटीज में जाता है इसमें नहीं ज लाक ट्वेंटी थॉजिन रुपीज आप बाहर कर दोगे यह आपका क्लोज हो गया यह आपका क्या है अगर माइनस में होता तो नेट कैस्ट यूज लिखते लिकिन क्योंकि आया है प्लास हुआ है इसलिए हम यहां पर लिखेंगे नेट cash flow from investing activities ओके अब है क्या आपको कि redemption of 10% debentures 10% debentures का जो है वो क्या हो गया है redemption हो गया है 10% debentures को आपने पे कर दिया तो debentures related भी हमारे financing activities में ही आते हैं तो यहां पर हम लिखेंगे redemption क्योंकि यह आपने पे किया है इसलिए आपका less माइनस में होगा ठीक है redemption of 10% debentures और यह amount कितना है 4 lakh rupees तो 4 lakh लिखेंगे हम और यह 4 lakh हमारा बाहर हो जाएगा लेकिन यह प्लस में नहीं है यह आपका cash used in financing activities financing activities ओके आई बात समझ में और यह आपका इस तरीके से हो जाता है अब क्या करना है इतना काम करेंगे भई तो अभी बता रही हूं न अभी इसलिए तो मैंने बचा के रखा था अभी बताने के लिए अब देखो मैं क्या बता रही हूं अब यहां पर जो आपका यह तीन अमाउंट आया है ओप्रेटिंग इन्वेस्टिंग फाइनेंसिंग इन्हें आपको एड करना पड़ता है तो चलो एड करके देखते हैं थ्री लाक थर्टी थाओजन प्लस टू लाक ट्वेंटी थाओजन इस पाइव लाक फिफ्टी थाओजन रूपीज और फिर प् प्लस में बच रहा है इसलिए हम यहां पर क्या लिखेंगे डी नंबर देकर लिखना ठीक है नेट इंक्रीज इन कैस एंड कैस एक्विवेलेंट और यहां पर बाहर में अमाउंट लिखोगे यह आपका अमाउंट आया है वन लाक फिफ्टी थाओजन रूपीज तो वन ल आपके question में जो है वह 1 April का cash balance दिया हुआ है 1st April का कितना दिया हुआ है देखो question में तो 1st April का आपका दिया हुआ है 1,10,000 रूपीज ओके and 31st March का आपका दिया हुआ है 2,60,000 रूपीज तो यह जो opening date वाला balance होता है इससे आपको यहां पर add करना है जो भी आपने यह 1,2,3 को add करके जो आपका amount आया उसमें ठीक है तो यहां पर add करोगे हम cash and cash equivalent at beginning ठीक है 1,60,000 रूपीज sorry 1,10,000 रूपीज तो 1,10,000 रूपीज दिखा दोगे इस तरीके से तो यह आपका 1,60,000 रूपीज sorry 2,60,000 रूपीज आता है अब देखो क्या आपका closing date पर balance 2,60,000 रूपीज है और आपका 2,60,000 रूपीज आ गया it means आपने correct बनाया है yes इसका मतलब यह है क कि आपके पास 1st April को इतना balance था और बाकी का जो balance है remaining वो इस तरीके से आया और तब जाके आपका opening वाला और बाकी आपने जो calculate करके निकाला वो balance को मिला दिए तो आपका closing date में 2,60,000 रूपीज आपको cash मिला आई बात समझ में तो 2,60,000 रूपीज आ गया ना अब यह जो आ balance at the end आई बात समझ में यह आपका यह होता है यह वाला balance है आई आपको यह समझ में आ गया यह हमारा एक easy level सा question था ठीक है यह हमारा easy question था जो मेरा motive था कि आप कैसे बनाते हैं यह आपको पता चल जाए तीन पार्ट में डिवाइड करके last का क्या है ठीक है आई बात समझ में तो एक काम करते हैं आज का class यहीं पर हम खतम करते हैं जो next class होगा उसमें मिस से थोड़ा सा medium level वाला question को solve करेंगे और उसके बाद एकदम hard level वाला questions को solve करेंगे तब तक के लिए इस type का जितना भी question आपके book में है solve कर लेना और अगर नहीं है तो मैं PDF में इस type के questions को आपको description box में दे दूंगे full practice करेंगे और बहुत अच्छे से chapter को complete करेंगे okay so till then bye bye have a good day stay happy stay healthy and हां बाकी जो chapters हो गया है उन्हीं रिवाइस करते रहना